हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि सर्दियों में जो स्किन की जो प्रॉब्लम होती है उसको सही रखने के लिए हमें क्या खाना चाहिए। एक्चुअली मैक्सिमम जो लोग होते हैं वो सर्दियों में स्किन को एक्सटर्नली सही रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर आप इंटरनली इसका ध्यान नहीं देते हैं तो एक्सटर्नली चाहे कुछ भी लगाते रहिए आपकी स्किन सही नहीं रह सकती है। क्योंकि सर्दियों में अक्सर ऐसा देखा जाता है कि आप कितना भी केयर कर लें, सनबर्न की प्रॉब्लम, स्किन काली होने लग जाती है, स्किन जो है आपका फेस जो है लाइट खोने लग जाता है। इस टाइप की जो प्रॉब्लम है सर्दियों में अक्सर देखने को मिलता है। लेकिन जो भी आप एक्सटर्नल कर रहे हैं, पिछली वीडियोस में भी मैंने बताया हुआ है, वो तो आप कीजिए ही, लेकिन इंटरनली बहुत सिंपल कुछ चीजें मैं बताने वाला हूं जिसको आप सर्दियों में खास करके जनवरी से लेकर के फरवरी तक अगर आप इनको लेते हैं तो सर्दियों में जितनी सारी स्किन की प्रॉब्लम होती है वो आपको होंगी ही नहीं। बहुत ही जबरदस्त ये वीडियो होने वाली है, आप इस वीडियो को पूरी देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। आपका लाइक जो है हमारे लिए बहुत बड़ा सपोर्ट बनता है, हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है अच्छे से अच्छे वीडियोस लाने के लिए। तो आइए हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे चुकंदर यानी बीट। आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन लोग इसको खाना पसंद नहीं करते हैं। लोगों को लगता है कि कुछ फायदा करता है, लेकिन कुछ लोगों को स्वाद अच्छा नहीं लगता। तो एक्चुअली जो ये चुकंदर है किसी भी रूप में खाइए, कच्चा अगर आपको सही नहीं लगता तो आप इसका मीठा हलवा बना करके खा सकते हैं, आप इसकी सब्जी बना करके खा सकते हैं, ये उतना ही फायदा करेगा। लेकिन अगर आप इसको कच्चा खाते हैं सलाद के तौर पर तो बहुत अच्छा बेनिफिट करता है, खास करके स्किन के लिए। तो पहले मैं सलाद की बात कर लेता हूं। सलाद में मात्र तीन चीज बताऊंगा मैं, जिसको अगर आप लेते हैं, है तो बहुत सारी चीजें, जितनी भी कच्ची चीजें हैं जो कच्ची खाई जा सकती हैं, अगर आप उसको खाते हैं तो विशेष फायदा है। लेकिन सर्दियों में जो तीन चीज बताने वाला हूं मैं, इसका बहुत ही विशेष फायदा है आपके स्किन के लिए। तो जो चुकंदर है इसके अंदर बीटा कैरोटीन की मात्रा बहुत ही ज्यादा मिलती है, और जो बीटा कैरोटीन है ये आपके स्किन को जमा बनाए रखने में बहुत ही ज्यादा मदद करता है, यानी कि एक जबरदस्त एंटी एजिंग का काम करता है। ये आपके खून को डिटॉक्सिफाई करता है, यानी खून को साफ करता है, आपके अंदर हीमोग्लोबिन के मात्रा को बढ़ाने का काम करता है, स्किन के अंदर जो ऑक्सीजन का सर्कुलेशन है उसको बढ़ा देता है। आपको पता भी होना चाहिए, अगर आपके स्किन में ऑक्सीजन की कमी होती है, ऑक्सीजन का सर्कुलेशन सही नहीं है, तो आपका जो स्किन है वो डल दिखने लग जाती है, उसमें से लाइट खत्म होने लग जाती है। तो चुकंदर इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाता है कि आपके स्किन के अंदर ऑक्सीजन को बिल्कुल बूस्ट करके रखता है। तो चुकंदर एक बहुत ही जबरदस्त एक औषधि रूप में काम करता है, खास करके सर्दियों में स्किन के लिए। तो आप इसको सलाद में जरूर ऐड करें। उसके बाद है गाजर। गाजर को सर्दियों में स्किन के लिए बिल्कुल कंप्लीट फूड माना जाता है, क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में विटामिन ए मिलता है और विटामिन ए स्किन के लिए एक बिल्कुल अमृत तुल्य विटामिन है। स्किन को ब्राइटनिंग के लिए बहुत अच्छा काम करता है। विटामिन ए हमारे स्किन में जाकर के कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, जिससे आपके दाग धब्बे कम होने लग जाते हैं। जितने भी डार्क स्पॉट होते हैं, जो डार्क दिखाई दे रहे हैं, जो दाग धब्बे, उनको लाइट करने का काम करता है। धीरे-धीरे वो खत्म हो जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये एंटी एजिंग का भी काम करता है, क्योंकि जब वो डार्क स्पॉट जो है आपके खत्म होंगे तो आप वैसे ही जमा दिखने लग जाते हैं। ज्यादा उम्र तक आपको जमा बनाए रखने में जो है विटामिन ए का बहुत ही ज्यादा भूमिका होती है। साथ ही साथ open pores, wrinkles, fine line, इस टाइप की जितनी सारी प्रॉब्लम है वो मात्र गाजर खाने से दूर हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर विटामिन ए मिलता है और विटामिन ए की वजह से ही आपकी स्किन जो है हमेशा ग्लोइंग करेगी। तो गाजर का सेवन आप जरूर करें, यानी कि चुकंदर और गाजर स्किन के लिए अमृत तुल्य औषधीय गुणों से भरपूर है, आप इसको जरूर सेवन करें। उसके बाद खीरा। खीरा सर्दियों में थोड़ा कम मिलता है, लेकिन आपको खीरा जरूर लेना चाहिए। खीरे के अंदर मैंडेलिक एसिड होता है जो आपके स्किन को ड्राई होने से बचाता है। जैसे कि आपने देखा भी होगा, सर्दियों में स्किन ड्राई होने लग जाती है, डैंड्रफ होने लग जाते हैं, स्किन फटने लग जाती है, इस टाइप की जितनी सारी प्रॉब्लम होती है, अगर आप मैंडेलिक एसिड लेते हैं, यानी कि खीरा अगर आप लेते हैं, तो ये स्किन को ड्राई होने ही नहीं देगा, इस टाइप की प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। तो ये तो रहे सलाद, यानी कि चुकंदर, गाजर और खीरा, आप इसे जरूर लें। और जो लेने का इसका टाइम होता है, सुबह शाम जब भी भोजन करते हैं, पहले जितना आपने इसको लिया हुआ है, कोशिश करें कि जो भी आप भोजन लेते हैं उसमें से 50 टू 60% ये कच्ची चीजें हो, तो पहले आप इन्हें खाइए, उसके बाद जो है आप भोजन कीजिए। काफी लोग पहले भोजन कर लेते हैं, यानी पका हुआ भोजन कर लेते हैं, उसके बाद सलाद खाते हैं। ये बहुत ही बैड हैबिट है। पहले कच्ची चीजें खाई जाती हैं, उसके बाद भोजन किया जाता है, बीच में भी खाना सही नहीं है। पहले आप इन सलाद को खाइए बैठे बैठे, उसके बाद जो है आप भोजन कीजिए, बहुत अच्छा काम कर। उसके अलावा जो जरूरी है वो है पालक, सर्दियों में पालक बहुत ही ज़्यादा मिलता है। जितना आप खा सकते हैं आपको पालक खाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर पोटेशियम और आयरन भरपूर मात्रा में मिलता है और आपके स्किन के लिए दोनों ही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर पोटेशियम और आयरन आपके स्किन में सही लेवल में है तो ये बहुत ही ज़बरदस्त एंटी एजिंग का भी काम करते हैं, यानी कि ज़्यादा उम्र तक आप जमा दिखते रहेंगे। यह आपके स्किन को डिटॉक्सिफाई करने का भी काम करता है, स्किन को साफ करने का भी काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है ये पालक। तो जितना मिल जाता है कोशिश करें, अगर आप थोड़ा मोड़ा आधा कप एक कप अगर आप कच्चे ही इसका जूस पीते हैं तो वो बहुत ही अच्छा फायदा करेगा आपके लिए। अगर नहीं ले सकते हैं तो आप इसका साग बना करके खाइए, बहुत अच्छा काम करेगा। उसके बाद है आंवला। आंवले का आप मुरब्बा खा सकते हैं, आंवले की चटनी खा सकते हैं। ये स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये विटामिन सी का भरपूर स्रोत है, जिससे आपकी स्किन ब्राइट करती रहती है, आपकी स्किन बिल्कुल चमकती रहती है। और जितने भी डार्क स्पॉट वगैरह होते हैं उनको ये जो है लाइट करने में मदद करता है, वो हल्के दिखने में मदद करता है। आपकी स्किन फेयर फेयर लगने लग जाएगी, बहुत ही खूबसूरत दिखने लग जाएंगे। आंवले का जूस पी सकते हैं। तो सर्दियों में आंवला आपको जरूर लेना चाहिए। काफी लोग कहते हैं कि सर्दियों में कोल्ड हो जाता है, अगर हम इसका जूस पीते हैं तो, यानी कि आंवले का जूस पीते हैं तो हमें प्रॉब्लम होती है। तो आप इसको जो है थोड़ा गुनगुने पानी में मिला करके पीजिए, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, इसकी तासीर बदल जाएगी। और ये सारे गुणों की वजह से ही ये बहुत अच्छा एंटी एजिंग का भी काम करता है। तो ये जो सारी चीज़ें मैंने बताया, बहुत ही कम चीज़ें हैं, आप मेंटेन कर सकते हैं। अगर आप इसका ध्यान देते हैं, अगर आप अपने खान पान में ऐड करते हैं, तो जितनी सारी स्किन की प्रॉब्लम है जो सर्दियों में होती है, इससे आपको निजात मिल जाएगी। और इतना ही नहीं, अगर सर्दियों में आप इनका ध्यान देते हैं तो पूरी गर्मी आपका जो स्किन है चमकती दमकती रहेगी। और उसके अलावा जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इसके साथ ही साथ आप जब सुबह उठते हैं तो आप गुनगुने पानी के अंदर शहद मिला करके आप पीजिए, क्योंकि ये नेचुरली आपके स्किन को हाइड्रेट रखेगा। क्योंकि स्किन जो है रूखी सूखी होने लग जाती है सर्दियों में, उससे ये बचाने का काम करेगा। और ऑरेंज वगैरह यानी संतरा वगैरह आप ज़्यादा से ज़्यादा खा सकते हैं। और सबसे बड़ा, स्किन पर लाइट के लिए आप टेंशन मुक्त रहें, खुश रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें, तो आप देखेंगे कि आपकी जो स्किन की प्रॉब्लम है हमेशा के लिए सही हो जाएगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट पे बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ Share कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल पर अभी नए आए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe कर दीजिए और Subscribe करते ही बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो दोस्तों आप लोगों के द्वारा वीडियोस पर बहुत सारा प्यार मिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्यार मिल रहा है, जिसके लिए आप लोगों को दिल से धन्यवाद करता हूं। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मिलता हूं नेक्स्ट किसी और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। आपका दिन शुभ हो।